हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आप लोगों को पता है कि 17 फरवरी से मैट्रिक का बोर्ड का एग्जामिनेशन होने वाला है और कोविड नाइन्टीन के वजह से मैक्सिमम स्टूडेंट का स्टडी प्रभावित हुआ है। तो बीच में तो अटकलें लगाई जा रही थी कि सिलेबस को कम कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया है। लेकिन फाइनली BSEB के माध्यम से एक मॉडल सेट जारी किया गया है जिसमें उन्होंने अपना एग्ज़ाम पैटर्न को बताया है कि क्या रहेगा आपका एग्जामिनेशन पैटर्न, किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उसमें से आपको कितने क्वेश्चंस को बनानी है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि कितने क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं और कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके सभी सब्जेक्ट का। सभी सब्जेक्ट के बारे में डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दें और उन सभी स्टूडेंट्स के पास शेयर कर दें जो इस बार मैट्रिक का एग्ज़ाम देने वाले हैं। ठीक है, क्योंकि उनके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है और वो इस पैटर्न के हिसाब से अपना तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यदि चैनल पर पहली बार है तो SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं साइंस का। ठीक है, साइंस, देखिए ये पीडीएफ आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे मैं इसके बारे में वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। इसमें पूरा मॉडल सेट दिया गया है, क्वेश्चंस भी दिए गए हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी दिए गए हैं, कितने अटेम्प्ट करने वो सारा का सारा। ठीक है, तो हम साइंस की बात कर लें तो साइंस में आपका जो टोटल नंबर है वह अस्सी नंबर का एग्जामिनेशन होगा है। बीस नंबर आपका प्रैक्टिकल होगा, तो बीस और अस्सी मिलकर के सौ नंबर हो जाते हैं। ठीक है, तो अस्सी नंबर का जो एग्ज़ाम होगा इसमें क्वेश्चंस कितने पूछे जाएंगे, तो आपसे एक सौ दस प्रश्न पूछे जाएंगे टोटल। ठीक है, जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव इंक्लूड है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अस्सी होंगे, ठीक है, और सब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे तीस। ठीक है, जिसमें से चौबीस जो होंगे वो दो नंबर वाले होंगे और छः प्रश्न जो होंगे वह या तो पाँच या तो छः नंबर वाले होंगे। ठीक है, और आपको टाइम ड्यूरेशन कितना मिलेगा, दो घंटे पैंतालीस मिनट का टाइम ड्यूरेशन मिलेगा। ठीक है दोस्त, चलिए आगे देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या दिया गया है, आपके लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए चौथा नंबर सेक्शन को पढ़ें तो लिखा हुआ है, यह प्रश्न पत्र दो खंडों में, खंड अ और खंड ब में विभाजित है। ठीक है, आपका जितना ही पेपर होगा उसमें दो खंड जरूर होगा, खंड अ और खंड ब। खंड अ में आपके ऑब्जेक्टिव होंगे और खंड ब में आपके जो सब्जेक्टिव होंगे वो होंगे। पाँचवा नंबर में वही दिखाया गया है। खंड अ में अस्सी वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे साइंस में, इनमें से आपको किन्हीं चालीस प्रश्नों का उत्तर देना है और प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है। लिखा गया है यदि कोई परीक्षार्थी चालीस से अधिक प्रश्नों को का उत्तर देता है तो चालीस प्रथम जो चालीस प्रश्न होंगे उसी के उत्तर का ही मूल्यांकन होगा। ठीक है, देखिए कहने का इसका मतलब यह है कि अस्सी प्रश्न तो ऑब्जेक्टिव होंगे, लेकिन आपको उसमें से कितने का जवाब देना है, चालीस का। यदि आप चालीस से प्लस करते हैं, इकतालीस बयालीस तैंतालीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो आपका एक से गिनती शुरू होगा और जहाँ पर चालीस पुर जाएगा वहीं तक आपका काउंट होगा, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी क्वेरी रहता है कि क्या सर जैसे मान लीजिए मेरे को एक प्रश्न आता है, दो प्रश्न का नहीं आता है, एक तीन प्रश्न का आंसर आता है, तो क्या मैं दो को छोड़ सकता हूँ? तो बेशक आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर वन को आप अटैम्प्ट करें, ठीक है। दो नहीं आता है, तीन नहीं आता, आप स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चार आता है तो चार को बनाए, ठीक है। यानी कि अस्सी प्रश्न में से आप सौ प्रतिशत जिस भी प्रश्न का आंसर जानते हैं, ठीक है, उस प्रश्न को आप अटैम्प्ट करें। और यदि चालीस पुर जा रहा है तो आप छोड़ दें, और अगर बाय the way मान लेते हैं चालीस नहीं पुरता है, ठीक है, तो आप शुरू से अटैम्प्ट करें, ठीक है, अंतिम से अटैम्प्ट ना करें। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए खंड ब की बात करें, छठा में खंड ब की बात किया गया है। खंड ब में है चौबीस लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें से प्रत्येक विषय में यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो में कितने आठ आठ प्रश्न होंगे, ठीक है। और प्रत्येक विषय में कितने प्रश्न का जवाब देना है, चार चार, यानी कि फिजिक्स से चार, केमिस्ट्री से चार और बायो से चार, चार चार प्रश्न का जवाब देना, यानी कुल हो गए आपके बारह, ठीक है। और सभी प्रश्न के लिए कितना अंक निर्धारित है, दो, यानी बारह दूना चौबीस मार्क्स के आपसे ये दो नंबर वाले प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा लिखा हुआ है भौतिक शास्त्र के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के लिए छः अंक दिया जाएगा। जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे वह छः अंक मिलेंगे उसके, और रसायन शास्त्र के लिए और जीव विज्ञान के लिए पाँच पाँच अंक मिलेंगे, ठीक है। देखिए दरअसल आपका जो ये तीन सेक्शन है, तीन सेक्शन में आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में छः प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। फिजिक्स से दो, केमिस्ट्री से दो और बायो से दो, जिसमें से आपको केवल एक का आंसर देना है। फिजिक्स में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि फिजिक्स में एक प्रश्न का आंसर देते हैं तो आपको छः मार्क्स मिलेगा, और केमिस्ट्री और बायो में पाँच पाँच, ठीक है। तो ये रहा आपका साइंस में कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है, और कितने मार्क्स आपको अटेम्प्ट करने, कितने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। एक चीज़ और याद रखिएगा कि इसमें फाइव सेक्शन फाइव में दिया गया है कि आपका जो ऑब्जेक्टिव आएगा उसमें आपको ब्लू या बॉल ब्लू या ब्लैक बॉल पेन का यूज़ करना है, ठीक है। और कह रहा है कि किसी भी वाइटनर, तरल पदार्थ, ब्लेड, नाखून आदि का प्रयोग ओ एम आर पर वर्जित है, क्योंकि देखिए ओ एम आर का जो परीक्षण किया जाएगा यानी जांच किया जाएगा वो आपका किया जाएगा मशीन के द्वारा, ठीक है। तो मशीन इस सब चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो कोशिश कीजिएगा कि जितने भी आप उसमें दर्ज करेंगे रोल नंबर वगैरह, ठीक है, तो एकदम सही सही दर्ज करने का प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। आप घर पर ओ एम आर पर प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद वहाँ पर आपको परेशानी नहीं होगी। तो चलिए हम अगले प्रश्न, अगले सब्जेक्ट की बात करते हैं। देखिए अगला सब्जेक्ट हमने लिया सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान में भी आपसे अस्सी प्रश्न ही पूछे जाएंगे, बीस नंबर इसमें भी आपका प्रैक्टिकल का जोड़ता है, टोटल एक सौ नंबर का होता है। इसमें भी आपको टाइम ड्यूरेशन कितने मिलेगा, दो घंटे पैंतालीस मिनट, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इसमें कितने खंड रहेंगे, इसमें भी दो खंड रहेंगे, खंड अ और खंड ब, ठीक है। खंड अ में चालीस ऑब्जेक्टिव रहेंगे और इसमें भी आपको सॉरी अस्सी ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जिसमें आपको चालीस प्रश्न का जवाब देना है और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक अंक मिलेंगे, ठीक है। और ओ एम आर को अच्छे से फिल करनी है, वही निर्देश और दिया गया है, ठीक है। खंड ब की बात करें तो खंड ब में यहाँ पर चूँकि सेक्शन अलग अलग होते हैं एसएसटी में भी, तो देखिए खंड ब में सामाजिक विज्ञान के कुल पाँच विषयों के लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, ठीक है, और प्रत्येक के लिए दो दो अंक निर्धारित किए गए हैं। बात कर लेते हैं हिस्ट्री में कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, तो देखिए हिस्ट्री में आपसे छः प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, और इनमें से कितने का जवाब देना है, दो का जवाब देना है, यानी हिस्ट्री से आपका तीन दूना छः मार्क्स का लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। राजनीति विज्ञान यानी पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो इसमें भी आपको चार प्रश्न मिलेंगे और जिसमें से कितना का जवाब देना है, दो का जवाब देना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र, इसमें चार क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और इसका भी आपको दो का ही जवाब देना है, ठीक है। ज्योग्राफी में भी आपसे कितने छः प्रश्न पूछे जाएंगे और तीन का जवाब देना है, यानी हिस्ट्री और ज्योग्राफी इस दोनों में आपसे छः छः प्रश्न पूछे जाएंगे और तीन तीन का जवाब देना है, ठीक है। और आपका इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस से चार चार प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें से आपको दो दो का जवाब देना है, ठीक है। उसके बाद पांचवा सेक्शन आता है आपदा प्रबंधन का, इसमें आपको चार प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें से भी आपको दो प्रश्न का उत्तर देना है। देखिए छठा सेक्शन में कहा गया है कि इनके अतिरिक्त आठ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, ठीक है। प्रश्न संख्या भी यहाँ पर दर्शाया गया है और यही प्रश्न संख्या आपके एग्जामिनेशन में भी रहेगा। और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको कितने मार्क्स मार्क्स मिलेंगे, चार मार्क्स मिलेंगे प्रत्येक प्रश्न के लिए, ठीक है। जिसमें से आपको इतिहास, राजनीति विज्ञान, ठीक है, अर्थशास्त्र और भूगोल से एक एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का आंसर देना है, ठीक है। देखिए कितना, इतिहास, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र और भूगोल, यानी चार सब चार पेपर हो गए। ये चार पेपर में से एक एक का उत्तर देना है, यानी आठ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे, यानी कि सभी पेपर से आपके दो दो प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। और सभी प्रश्न से, सभी पेपर से दो दो प्रश्न पूछे जाएंगे और सभी में कितने का आंसर देना है, एक एक का आंसर देना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एसएसटी का, ठीक है। नीचे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिया गया है, आप लोग देख लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं हिंदी का। देखिए हिंदी जो है, हिंदी में आपसे सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, इसमें कोई प्रैक्टिकल नहीं होता है, तो सौ प्रश्न आपसे टोटल यहाँ पर पूछे जाएंगे, जिस जिसके लिए आपको टाइम कितना दिया जाएगा, तीन घंटा पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा। इसमें टोटल प्रश्न की संख्या एक सौ छः रहेगी, ठीक है, कितना, एक सौ छः रहेगी। चलिए देखते हैं क्या क्या रहेगा इसमें। देखिए सेक्शन नंबर सिक्स फाइव में चलते हैं, तो फाइव में क्या गया है, प्रश्न पत्र दो खंड में होगा, खंड अ और खंड ब, ठीक है। खंड अ में आपका कितना, सौ वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे और इसमें से आपको केवल पचास प्रश्नों का उत्तर देना है। तो देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव नंबर का संख्या कितना है, दो गुना है। ईजी हो जाएगा आपके लिए, आप आपने अगर प्रिपरेशन करा है बेहतरीन तरीके से तो आप आसानी से कर पाएंगे पचास में पचास, ठीक है। खंड अ में सौ वस्तुनिष्ठ होंगे, जिसमें से आपको पचास प्रश्नों का जवाब देना है, ठीक है, और सभी के लिए आपको एक मार्क्स मिलेंगे।
आगे चलते हैं। आगे कह रहा है सेक्शन सेवन में कि खंड ब में कुल छः विषयनिष्ठ प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न के सामने अंक निर्धारित होंगे। तो क्या क्या होगा चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव को हम लोग स्किप करते हैं और आगे चलते हैं। सौ ऑब्जेक्टिव है, सौ ऑब्जेक्टिव को हम लोग स्किप करते हैं और आगे का क्वेश्चन देखते हैं कि क्या पैटर्न रहने वाला है। देखिए खंड ब में हम लोग आ चुके हैं, ठीक है। खंड ब में क्या कहा गया है कि निम्नलिखित गद्यांशों में से पढ़कर नीचे का प्रश्न का उत्तर देना है, ठीक है। तो प्रत्येक गद्यांश आपको दिया जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक क का गद्यांश दिया गया है और इससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये एक ख है, आप इसमें से किसी का भी दे सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, पाँच दूना दस नंबर दिया गया आपको, यानी कि किसी भी गद्यांश में से पाँच प्रश्न का आंसर देना है और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको दो मार्क्स अलॉट किया गया है, यानी टोटल दस नंबर का आपको एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया पहला नंबर प्रश्न का। अब इसमें आपको क और ख करके दो दिया गया है, आप इसमें से दे सकते हैं आंसर, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न की बात कर लेते हैं। दूसरा प्रश्न जो है आपका, ये भी आपका दस मार्क्स का रहेगा और इसमें भी क्या दिया गया है, गद्यांश ही दिया गया है। तो इजी है, दो टाइप्स के गद्यांश रहेंगे, आप इसमें से आंसर ढूंढ करके लिख सकते हैं, एकदम इजी। इसमें भी क और ख करके दिया गया है, ठीक है। उसके बाद तीसरा प्रश्न आपका जो रहेगा उसमें लिखा गया है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर दिए गए संकेत बिंदु के आधार पर लगभग ढाई सौ या फिर तीन सौ शब्दों में निबंध लिखना है। तो इसमें आपको निबंध लिखना है जिसके लिए आपको दस नंबर मिलेगा, ठीक है। तो इसमें दिया गया है, आप इसमें से किसी को भी दीपावली या फिर दशरथ, मतलब आपको अलग अलग रहेंगे, पाँच इसमें भी है, इसमें से आप किसी एक को लिख सकते हैं, ठीक है। चौथा नंबर प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है, आवेदन पत्र लिखने को पूछा जाएगा। किसी पर भी आवेदन पत्र दिया जा सकता है, जरूरी नहीं कि यहाँ पर प्रधानाध्यापक के पास लिखा गया है तो आपको भी प्रधानाध्यापक के पास ही पूछेगा, किसी के भी है तो आपको इसका भी आंसर आपको करना है। या तो आपको चार नंबर वाले में दो प्रश्न रहेंगे, या तो ये या तो ये अथवा करके रहेगा, यानी कि पाँच नंबर का इसको सॉल्व करना है, एक प्रश्न इसमें सॉल्व करना है। हिंदी वाले में भी आपका रहेगा पाँच प्रश्न, ठीक है। हिंदी वाले में भी आपका टोटल रहेगा दस प्रश्न, लेकिन आपको पाँच का ही जवाब देना है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर क ख ग घ करके दिया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर टोटल दस प्रश्न है, पाँच का जवाब देना है। सेक्शन सिक्स में बात करें तो सेक्शन सिक्स में दिया गया है निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी प्रश्न का उत्तर लिखिए और समय शब्द सीमा है सौ। देखिए यहाँ पर आपको दिया जाएगा और यहाँ पर आपको सौ शब्द में आंसर देना है, इसके लिए आपको पाँच सौ सॉरी पाँच मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो ये रहा आपका हिंदी का, ठीक है। अब हम लोग अगले सब्जेक्ट का देख लेते हैं। देखिए मैथमेटिक्स में भी आपसे सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, और इसमें सॉरी सौ मार्क्स का एग्जाम होगा जिसमें आपसे एक सौ अड़तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। इसका क्या पैटर्न रहेगा चलिए देखते हैं आगे, ठीक है। देखिए इसमें भी आपको चौथा नंबर सेक्शन में देखिएगा कहा गया खंड और खंड में ये भी विभाजित होगा। पांचवा नंबर सेक्शन की बात करें तो इसमें कहा गया है कि खंड में सौ ऑब्जेक्टिव रहेंगे और पचास का जवाब देना है और प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक आपको मिलेगा। ओ एम आर को काले या फिर नीले बॉल पॉइंट पेन से रंगना है, गलती नहीं करनी है। इसमें साफ साफ लिखा गया है कि वाइटनर, तरल पदार्थ, ब्लेड, नाखून आदि का प्रयोग नहीं करना है।
ठीक है। चलिए आगे देखते हैं सिक्स सिक्स नंबर सेक्शन में क्या कहा गया, खंड ब में तीस लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे और इसमें से पंद्रह प्रश्न का ही उत्तर देना है। याद रखिएगा, खंड ब में तीस लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे जिसमें से पंद्रह प्रश्न का जवाब देना है और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको दो अंक मिलेंगे, यानी पंद्रह दूना तीस मार्क्स। उसके अतिरिक्त खंड में, इसी खंड में आपको आठ दीर्घोत्तरीय प्रश्न मिलेंगे जिसमें से आपको कितने का जवाब देना है, चार का जवाब देना है और प्रत्येक के लिए कितने मार्क्स, पाँच। ठीक है, यानी कि पाँच चौक बीस ये हो गया और वहाँ पर तीस तो तीस, बीस, पचास और पचास ऑब्जेक्टिव का, तो मैथ में आपका ये रहेगा। चलिए अगला हम लोग देख लेते हैं संस्कृत का। ठीक है, संस्कृत में भी आपसे सौ मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसमें भी कोई प्रैक्टिकल नहीं होता है। टोटल नंबर टाइम दिया जाएगा आपका तीन घंटा पंद्रह मिनट। ठीक है, और इसमें भी प्रश्न की संख्या की बात करें तो टोटल एक सौ पाँच प्रश्न रहेंगे जिसमें से सौ ऑब्जेक्टिव रहेंगे और पाँच दीर्घोत्तरीय या फिर लघुत्तरीय प्रश्न रहेंगे। चलिए क्या रहेगा आगे देखते हैं। क्या कहा गया चार नंबर सेक्शन में खंड और खंड ब होगा इसमें भी। ठीक है, खंड और पांचवा नंबर सेक्शन में कहा गया खंड अ में सौ वस्तुनिष्ठ होंगे जिसमें पचास ऑब्जेक्टिव होंगे। ठीक है, और सभी के लिए एक अंक निर्धारित किया गया, बाद बाकी सभी में सेम डायरेक्शन दिया गया। छठवां नंबर में कि खंड ब में कुल पाँच विषयनिष्ठ प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न के समक्ष अंक निर्धारित है। तो क्या क्या अंक है चलिए देखते हैं। ये तो ऑब्जेक्टिव है तो ऑब्जेक्टिव को हम लोग स्किप करते हैं। चलिए देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि गद्यांश दिया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर कह रहा है कि गद्यांश के लिए आपको देखिए यहाँ पर आपका मार्क्स दिया गया है। ठीक है, इसमें आपका जैसे कि मान लीजिए कि ये गद्यांश दिया था और इसमें यह क्वेश्चन पूछ दिया, तो इस क्वेश्चन में आपको एक प्रश्न का आंसर देना है और एक प्रश्न के आंसर के लिए आपको दो मार्क्स मिलेगा। ठीक है, उसी तरीके से आपका ये पूरा है, आप इसको देख लीजिएगा। ठीक है, पूरा का पूरा आप देख लीजिएगा। नंबर सेकंड क्वेश्चन में भी आपको कहा जा रहा है कि इसी दो में से प्रश्न का आंसर देना है। ठीक है, और इसमें से एक के लिए आपको चार मार्क्स मिलेंगे। कितने? चार मार्क्स मिलेंगे। दो का आंसर देना है लेकिन चार मार्क्स मिलेंगे एक प्रश्न के लिए, यानी टोटल आठ मार्क्स का हो जाएगा इसमें। ठीक है, नंबर दो क्वेश्चन में। नंबर तीसरे वाले में आते हैं तो इसमें अनुच्छेद के लिए कहा गया है। ठीक है, तो इसमें भी आप देख सकते हैं क्या कहा गया है कि निम्नलिखित ये जो अनुच्छेद है इसमें से आप किसी एक पर अनुच्छेद लिख सकते हैं, सात मार्क्स का। किसी एक पर कह रहा है सात वाक्य में लिखने के लिए सात मार्क्स का है आपको लिखना है। ठीक है, चौथा नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है कि छह वाक्यों का अनुवाद करना है। ठीक है, इसमें जो दिया गया है आपसे कितने दिए जाएंगे आप काउंट कर लीजिएगा, लगभग दस है। दस में से आपको छः वाक्य का अनुवाद करना है संस्कृत में। ठीक है, और छः का आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, एक एक मार्क्स, यानी कि टोटल छः मार्क्स। ठीक है, पांचवा में कह रहा है कि लघुत्तरीय प्रश्न है, लघुत्तरीय प्रश्न में आपके आठ प्रश्न का आंसर देना है और प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक मिलेंगे, यानी कि आपका सोलह मार्क्स। ठीक है, आठ प्रश्न का जवाब देना है। इसमें भी आप देख सकते हैं बहुत सारे प्रश्न हैं। ठीक है, आप यहाँ पर काउंट कर लीजिएगा तो तक कितना प्रश्न होता है। ठीक है, तो ये रहा आपका संस्कृत का। चलिए इंग्लिश की बात कर लेते हैं। इंग्लिश में आपसे सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन घंटा पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा और इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे, एक सौ ग्यारह होंगे।
ठीक है। देखिए अगर हम बात करें यहाँ तो सेवन्थ नंबर में कहा गया कि this question paper is divided into two section, section A and section B. तो इसमें भी जो सेक्शन होंगे दो होंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी का होगा, ठीक है। एट नंबर में चलते हैं, एट सेक्शन में क्या कहा गया है, in section A there are hundred question, hundred objective type questions, ठीक है, यानी कि इसमें भी आपको सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेंगे और पचास का ही जवाब देना है। ओ एम आर बेस्ड होगा, ओ एम आर में आप लोग गलती नहीं करेंगे, ठीक है। नंबर नाइन में कहा गया कि section B has descriptive type questions, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव टाइप के आपके क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, और उसमें से आपके क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए कहा गया है कि comprising two prose passage seven marks, ठीक है, दो प्रोज और पैसेज होंगे जो आपको सेवन मार्क्स के होंगे, ठीक है, और पोएट्री होंगे वह सिक्स मार्क्स के होंगे, ठीक है। और क्या कहा गया है, apart from this there are four question on writing skill, writing skill पर आपके चार प्रश्न होंगे, ठीक है, और प्रत्येक प्रश्न कितने मार्क्स होंगे, पाँच मार्क्स के होंगे, यहाँ पर लिखा गया है। फिर कह रहा है each question has an alternative option, ठीक है, there are ten short answer type question of two marks each out of which you have to answer any five, ठीक है। तो दस प्रश्न आपको और मिलेंगे शॉर्ट टाइप के, ठीक है, जिसमें जिसमें से सभी प्रश्न आपके रहेंगे दो मार्क्स के और देना कितने, पाँच मार्क्स का ही आपको इसमें आंसर देना है, ठीक है। तो ये रहा आपका मैट्रिक का पूरा शेड्यूल, ठीक है, कि आपको सभी पेपर में कितने कितने सेक्शन हैं और उन सेक्शन से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे और आपको कितना जवाब देना है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को सारा चीज़ समझ में आ गया होगा अच्छे से, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस, इस वीडियो को सभी फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिएगा। जितने फ्रेंड हैं जो मैट्रिक एग्जामिनेशन देने वाले स्टूडेंट हैं सभी के पास ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए ताकि सभी लोग अपना एग्जाम पैटर्न समझ पाएँ और अभी से भी एग्ज़ाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर पाएँ। अभी भी एक महीने से ज़्यादा टाइम है, आप इसको चाहें तो दो से तीन महीना में कन्वर्ट कर सकते हैं अपना टाइम ड्यूरेशन बढ़ा करके, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।